हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? तो रिसेंटली चाइना ने BRICSInnovationBase के बारे में प्रपोज किया है रिगार्डिंग जो 5G टेक्नोलॉजिकल सर्विसेज और आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस। तो यहाँ पे चाइना क्या प्लानिंग कर रही है कि जो भी ब्रिक्स कंट्री है उन ब्रिक्स कंट्रीज को एक साथ लेके 5G और आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस को प्रमोट करने की। तो यहाँ पे इंडिया की क्या स्टांस है, बाकी के तीन कंट्रीज जो है रशिया, साउथ अफ्रीका और ब्राजील, इनकी क्या रेस्पॉन्स है चाइना के साथ, इंडिया को यहाँ पे कैसे स्टेप्स लेनी चाहिए और इंडिया यहाँ पे कैसे स्टेप्स ले रही है। तो देखिए international relationship point of view के हिसाब से या फिर टेक्नोलॉजी पॉइंट ऑफ व्यू के हिसाब से बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो होने वाली है। तो इस वीडियो को एंड तक बिल्कुल देखते रहिएगा। और इससे पहले अगर आप लोगों ने हमारे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसको प्लीज सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आने वाले ऐसे ही वीडियोस के नोटिफिकेशन इसी तरह आपको मिलते रहे। और इस वीडियो का जो नोट है आपको हमारे वेबसाइट में फ्री ऑफ कॉस्ट मिल जाएगी, नीचे डिस्क्रिप्शन में मैंने वेबसाइट का लिंक दे दिया है। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। तो रिसेंटली चाइना ने प्रपोज किया है कि BRICSInnovationBase ये चाइना में करने की बात कर रही है ताकि यहाँ पे 5G टेक्नोलॉजी जो है इसको फॉरवर्ड किया जा सके या फिर आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस जो है पांच जो ब्रिक्स कंट्रीज जो है Brazil, Russia, India, China, South Africa, इन पांचों कंट्रीज के साथ जो है एक साथ मिलके इसको कोऑपरेटली आगे बढ़ाने की। तो यहाँ पे देखिए अलग-अलग कंट्रीज जो है ब्रिक्स के, चाइना तो खुद है ही यहाँ पे, अलग-अलग कंट्रीज को जो है चाइना अप्रोच कर रही है ताकि एक कोऑपरेटिव तरीके से 5G और आर्टिफिशियल, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस को आगे बढ़ाया जा सके। लेकिन यहाँ पे इंडिया जो है, इंडिया की अलग-अलग काफी इश्यूज है यहाँ पे, चाहे वो लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल में यहाँ पे चाइना के साथ प्रॉब्लम्स है यहाँ पे, या फिर इंडिया ने जो भी यहाँ पे स्टांस लिया है चाइना के अगेंस्ट, तो अनलाइकली है कि इंडिया ऐसे मूव को यहाँ पे एक्सेप्ट कर लेगी। बिकॉज यहाँ पे अगर हम लोग देखेंगे मेन की पॉइंट्स की इंडिया ने रिसेंट टाइम में काफी सारे जो एग्रेसिव स्टांस जो है चाइना के अगेंस्ट लिए है, चाहे वो चाइना के लिए यहाँ पे इन्वेस्टमेंट हो उसको टाइट कर दिया है अलग-अलग प्रोसेस के जरिए। 59 चाइनीज ऐप्स जो है इसको बैन करके रखा हुआ है। तो इसमें मेन बातें यहाँ कहा गया है कि नेशनल सिक्योरिटी कंसर्न। तो यहाँ पे अगर बात करेंगे 5G जो टेक्नोलॉजी है, एक हाई लेवल कमेटी ने यहाँ पे बोला है कि जो हुआवे इसकी वेंडरिंग कर रही है अलग-अलग जगह पे, तो इसको जो है इंडिया ओपोज कर रही है। तो इंडिया की अगर देखें यहाँ पे अलग-अलग इंटेलिजेंस ने यहाँ पे बोला है कि ये जो है हुआवे ये प्रॉब्लमेटिक हो सकती है कि एज ए स्पाई हो सकती है यहाँ पे, क्योंकि यूएस में जो है, यूएस में हुआवे को कंप्लीटली बैन करके रखा हुआ है। काफी सारी एलिगेशन जो है यूएसए ने हुआवे के ऊपर रखा था यहाँ पे। उसके अलावा इंडिया जो है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस में इंटरनेशनल भी काफी काम कर रही है। तो पिछले कुछ दिन पहले मैंने भी एक वीडियो बनाया था यहाँ पे कि global partnership on artificial intelligence में इंडिया ने एज ए फाउंडिंग मेंबर के हिसाब से ज्वाइन किया था। क्यों? क्योंकि यहाँ पे ह्यूमन सेंट्रिक डेवलपमेंट हो या फिर आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के ऊपर रिसर्च हो, उसके ऊपर डेवलपमेंट हो। लेकिन अभी हुआवे जो है ये इंटरनेशनली इतनी एक्सेप्टेबल नहीं है, स्पेशली बाय यूएसए। तो यूएसए में अगर बात करेंगे, ये 2020 का एक न्यूज है यहाँ पे बिजनेस इनसाइडर में आया था, हुआवे को जो है यूएसए ने एज एक स्पाई, यानी कि चाइनीज मिलिट्री के साथ इनके कनेक्शंस है और यहाँ पे टेक्नोलॉजी तो उन लोग डेवलप करेंगे उस जगह पे, लेकिन बहुत सारे क्रूशियल इंफॉर्मेशन जो है चाइनीज मिलिट्री को यहाँ पे मिल जाती है, तो आपके देश की यहाँ पे प्रॉब्लम्स कर सकती है। तो ये भी जो है एलिगेशंस यूएसए ने चाइना के ऊपर लगाई थी यहाँ पे। तो बात करते हैं यहाँ पे दूसरे जो कंट्रीज हैं यहाँ पे, चाहे रशिया हो यहाँ पे, साउथ अफ्रीका हो या फिर ब्राजील हो। एक तो चाइना हो गया, दूसरा इंडिया। इंडिया अनलाइकली इसको जो है अपोज ही कर देगी और चाइना तो खुद यहाँ पे चाहती है। तो मेन तीन कंट्रीज बचे। तो यहाँ पे रशिया जो है, रशिया और चाइना का जो अलायंस है यहाँ पे काफी स्ट्रांग है। तो चाइना जो है यहाँ पे रशिया के अलावा से यहाँ जो है फुल कॉन्सेंट है कि 5G technology develop कर सकते हैं यहाँ पे थ्रू हुआवे, जो यूएस में बैन है। अगर बात करेंगे साउथ अफ्रीका में, तो साउथ अफ्रीका में जो है हुआवे यहाँ पे अलग-अलग इनफैक्ट साउथ अफ्रीकन जो टेलीकॉम ऑपरेटर्स उनको सर्विस प्रोवाइड करती है। तो देखिए साउथ अफ्रीका में जो है काफी ज्यादा उन लोगों की डोमिनेंस है हुआवे का। और अगर बात करेंगे ब्राजील, तो ब्राजील जो है यहाँ पे हुआवे की जो 5G trials जो होनी चाहिए उसके लिए जो है चाइना को यहाँ पे पार्टिसिपेशन के लिए अलाउ कर दिया है। तो अगर बात करेंगे ब्राजील की वन थर्ड जो 4G network operators है ये सिर्फ हुआवे की इक्विपमेंट्स ही यूज करते हैं। तो हुआवे जो है एक बहुत ही बड़ी चाइना की in fact leading of the world एक टेक्नोलॉजिकल फर्म है। यहाँ पे, यहाँ पे टेक्नोलॉजिकल सर्विस प्रोवाइडर के हिसाब से इक्विपमेंट भी प्रोवाइड किया जाता है। तो देखिए ब्राजील ने यहाँ पे जो है हुआवे की जो स्टैंडर्ड जो है अपनी लोकल जो जगह से यहाँ पे हुआवे की स्टैंडर्ड को ज्यादा ऊपर रखा है। तो तीनों की तीनों कंट्री ने यहाँ पे हुआवे को फुल सपोर्ट दिया है एक्सेप्ट इंडिया। तो अगर बात करेंगे यहाँ पे इंडिया के इनिशिएटिव्स के हिसाब से, अभी अगर बात करेंगे दो ही देश जो है कंधे से कंधा मिला के जा रही है, एक तो यूएसए, दूसरा है चाइना। और अगर बात करेंगे यहाँ पे जो इकोनॉमिक स्ट्रेंथ के हिसाब से दोनों ही लगभग मोरलेस इंडिया से काफी ज्यादा आगे है। तो इंडिया अभी ऐसे हालत में नहीं है कि चाइना हो या फिर यूएसए को यहाँ पे चैलेंज कर सके। उन लोग की यहाँ पे डिपेंडेंसी के अलावा इंडिया जो है आगे बढ़ने के अभी नहीं सोच सकते, क्योंकि काफी सारे ऐसे सेक्टर्स हो गए जैसे कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस हो गई, साइबर टेक्नोलॉजी हो गई, यहाँ पे स्पेस टेक्नोलॉजी हो गई, इंडिया उतनी लेवल की सुपीरियर नहीं हुई है लाइक यूएसए या फिर चाइना। फिर भी इंडिया ने काफी स्टेप्स लिया है यहाँ पे, जैसे कि मेक इन इंडिया प्रोग्राम्स हो गए यहाँ पे, आत्मनिर्भर भारत अभियान हो गए यहाँ पे। तो इसके हिसाब से जो डोमेस्टिक एरियाज में इंडिया जो है चाइना की डिपेंडेंसी को खत्म कर सकती है। अलग-अलग जगह पे इंडिया खुद की यहाँ पे जो है प्रोडक्ट्स हो, यहाँ पे खुद के यहाँ पे सर्विसेज हो, उसको सप्लाई कर सकती है। दूसरी बात यहाँ पे इंडिया क्या कर सकती है, अलग-अलग जो यहाँ पे डेवलप कंट्रीज है या फिर डेवलपिंग कंट्रीज है उन लोग के साथ यहाँ पे जो है अच्छे इकोनॉमिक रिलेशन बना सकते हैं। काफी सारे इंडिया अभी बना रही है, अलग-अलग जो ग्रुप्स यहाँ पे बन रहे हैं, जैसे कि अगर, अ, जो क्वाड ग्रुप्स एक बोल सकते हैं हम, यूएसए, ऑस्ट्रेलिया, जापान, इंडिया, ऐसे ग्रुप्स है यहाँ पे अलग-अलग देशों के साथ अच्छी रिलेशंस है। यू, यूरोपियन यूनियन के साथ इंडिया की काफी अच्छी रिलेशन है। अगर बात करेंगे जो मिडिल एशियन कंट्रीज हो यहाँ पे, उसके साथ अच्छे रिलेशन है। तो यहाँ पे रिलेशंस को और भी मजबूत करनी चाहिए। लेकिन अभी फिलहाल यूएसए और चाइना के आपसी जो प्रॉब्लम्स हो रही है, तो इसमें जो है प्रॉब्लम्स इंडिया को भी हो सकती है, क्योंकि इंडिया ऐसे सिचुएशन में एक डायलेमा में है। तो देखिए इंडिया जो है चाइना के अगेंस्ट नहीं जा सकती, यहाँ पे चाइना से कंप्लीटली बॉयकॉट नहीं कर सकती, क्योंकि बहुत सारे ऐसे इंटरनेशनल ग्रुप्स हैं, चाहे वो आरसीईपी हो यहाँ पे रशिया चाइना और इंडिया के जो रिक ग्रुपिंग हो, ब्रिक्स हो यहाँ पे, जी ट्वेंटी हो, चाइना के साथ जो है इंडिया के जो लीडिंग मिनिस्टर्स जो है उनकी मुलाकात तो होती रहती है। तो इंडिया चाइना से कंप्लीटली हट के नहीं आ सकती। तो इसका मतलब यह है कि यूएसए, कि यूएसए से भी इंडिया है कंप्लीट हट के नहीं आ सकती, एक बहुत ही मेजर पार्टनर है यहाँ पे यूएसए। तो इंडिया को ऐसे स्टेज में जो है डिप्लोमेटिक रिलेशन जो है मेंटेन करनी होगी, बोथ चाइना और यूएसए दोनों के ही साथ यहाँ पे रिलेशंस बनाए रखने होंगे, और ऊपर से यहाँ पे रशिया के साथ भी जो है इंडिया अभी डिप्लोमेटिक रिलेशंस बना के रखी हुई है। तो ऐसे सिचुएशन में इंडिया के लिए जरूरी यही है, एक तो यहाँ पे जो है diplomatic relations, economic relations strong करे, दूसरी बात इंडिया जो है टेक्नोलॉजी में खुद से आगे बढ़ने की कोशिश करे, ताकि एक टारगेट लेके कि नेक्स्ट टेन इयर्स में इंडिया जो है एक वर्ल्ड लीडर बन सके टेक्नोलॉजी में। तो ये था हम लोग का कंप्लीट एनालिसिस रिगार्डिंग चाइना, जिन्होंने जो है ब्रिक्स इनोवेशन बेस जो है 5G और आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का प्रपोज किया है बिटवीन ब्रिक्स कंट्रीज। आशा करते हैं इससे आपको बहुत कुछ चीजें सीखने को मिला होगा, और ये वीडियो अगर आप लोग को अच्छा लगा इसको प्लीज लाइक कीजिए, इसको सब्सक्राइब कीजिए, इसको शेयर कर दीजिए, क्योंकि ऐसे वीडियो बनाने के लिए हम लोग को बहुत ज्यादा मेहनत और रिसर्च की जरूरत होती है, और आप लोगों का सपोर्ट हम लोग को बहुत ज्यादा इंस्पायर करता है और भी हार्डवर्क करने के लिए। तो आज के लिए बस इतना ही, देखते रहिए Study Rise, take care, thank you and जय हिंद।